Namaskar friends, Online tech सब कुछ हिंदी में एक बार फिर से आपका स्वागत है। लाल से लिखे सब्सक्राइब बटन को क्लिक कर लें और इस चैनल को सब्सक्राइब।
चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्या iibf certificate की तरह ही DRA certificate मैंडेटरी है और CSP ऑनर के लिए, CSP के लिए। क्या CSP के पास अगर DRA certificate नहीं होगा तो उनका जो है CSP रिप्लेस हो जाएगा। इन सभी चीज़ों पे हम आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं। और मैंने जैसा कि कल मैंने वीडियो पोस्ट किया था DRA certificate के रिगार्डिंग, तो वहाँ पे बहुत सारे लोगों का ये भी कमेंट आया था कि ये DRA certificate होता क्या है और इसको जो है पाने के लिए किस तरह से रजिस्ट्रेशन होता है और किस तरह से एग्जामिनेशन होता है और कहाँ से हम अप्लाई कर सकते हैं, तो उसके बारे में पूरा डिटेल्स भी इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो के नीचे लाल से लिखे सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि SBI CSP से रिलेटेड या बैंकिंग से रिलेटेड कोई भी अपडेट आती है तो मैं समय समय पर इस चैनल पे अपलोड करता रहता हूँ। सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ, जिस तरह से iibf certificate जो है CSP ऑनर के लिए मैंडेटरी हो चुका है, यानी कि अगर पहले क्या था कि पहले इसको जो है नोटिफिकेशन bank ने जारी किया कि जितने भी CSP हैं, चाहे वो किसी भी bank हो, फिलहाल अगर जिनके पास CSP है उनको जो है iibf certificate होना चाहिए। अगर नहीं होगा तो उनका CSP जो है बंद कर दिया जाएगा या रिप्लेस कर दिया जाएगा। तो मजबूरी में सभी CSP ऑनर जो है इस सर्टिफिकेट को प्राप्त किए, iibf एग्जामिनेशन को पास किए, उसके बाद जो है उनका जो है कंटिन्यू CSP चलता रहा है। उसके बाद अगर हम जो है DRA certificate की बात करें तो सबसे पहले यहाँ पे मैं बात करता हूँ कि इसका फुल फॉर्म, तो इसका DRA का फुल फॉर्म होता है डेप्ट रिकवरी एजेंट, यानी कि अगर कोई भी लोन से रिलेटिव अगर आप काम करते हैं तो उसके लिए DRA certificate होना ज़रूरी है। यानी कि अगर लोन रिकवरी का अगर काम करते हैं तो आपके पास जो है जो है DRA certificate होना ज़रूरी है। अगर नहीं है तो ये इनलीगल होगा अगर आप जो है लोन रिकवरी का अगर काम कर रहे हैं। तो जैसा कि आपको पता होगा, कुछ दिनों से हमारे पास बहुत सारे जो है लोन रिकवरी से रिलेटिव बहुत सारे ऑप्शन आए, जिसमें कि अगर जो है bank बहुत सारे लोगों को जो है जो भी DRA पास है उनको जो है बहुत सारा काम भी प्रोवाइड कर रही है, यानी कि उनके आईडी पे जो है लोन भी मैप कर रही है रिकवरी करने के लिए। तो इस तरह से जो है काम प्रोवाइड किया जा रहा है। तो यहाँ पे अभी फ़िलहाल जो है ये मैंडेटरी नहीं है, लेकिन आने वाले बहुत जल्द जो है ये मैंडेटरी हो जाएगा, क्योंकि क्योंकि जैसे ही लोन पे जो है प्रोसेस करेगी bank, यानी कि आने वाले दिनों में आप सुन रहे होंगे कि जो है CSP भी लोन प्रोवाइड कर पाएगा, CSP पे में भी जो है लोन का कार्य होगा, तो वहाँ पे जो है आपको जो है DRA certificate जो है मैंडेटरी हो जाएगी। और यहाँ पे क्या है कि अगर आप SBI CSP ऑनर हैं, अगर CSP चलाते हैं स्टेट bank का, तो आप जो है यहाँ पे जो है DRA certificate को ज़रूर जो है क्वालिफाई करके पास करके अपने पास रख लें, क्योंकि यहाँ पे जो है अब जो है उसको जो है मैंडेटरी bank कभी भी कर सकती है। अगर और बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन ये था कि इस जो है DRA certificate को पाने के लिए हमें किस तरह से रजिस्ट्रेशन करना है और यहाँ पे किस तरह से हमें जो है उसका एग्जामिनेशन क्वालिफाई करना है। तो सारा कुछ जो है मैं नेक्स्ट वीडियो में बताने वाला हूँ एक एक चीज़ कि वहाँ पे आप जो है कैसे रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, कैसे ट्रेनिंग ले सकते हैं और उसके बाद कैसे एग्जामिनेशन दे सकते हैं, उसके बाद आप जो है DRA certificate कैसे पा सकते हैं। कुछ लोग का ये भी कमेंट था कि वो DRA certificate जो है अभी तक उनको नहीं मिला है, वो DRA पास हो चुके हैं लेकिन उनके घर पे जो है DRA certificate नहीं मिला हुआ है, तो उसको कैसे डाउनलोड करना है पूरा प्रोसेस मैं नेक्स्ट वीडियो में बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो के नीचे लाल से लिखे सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि S B I C S P से रिलेटेड या बैंकिंग से रिलेटेड कोई भी अपडेट आती है तो मैं समय समय पर इस चैनल पर अपलोड करता रहता हूँ। तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह के महत्वपूर्ण अपडेट के साथ।